दिसंबर के पहले सप्ताह में ही शुक्र गोचर करने जा रहे हैं। शुक्र मकर राशि में गोचर करेंगे। इसी के साथ चंद्रमा और शुक्र का द्विग्रह योग भी इस हफ्ते बनने जा रहा है। ऐसे में इस हफ्ते शुक्र के प्रभाव से पांच राशि के जातक करियर और अपनी पर्सनल लाइफ में अपार खुशियां और सफलता हासिल करेंगे। मेष, मिथुन समेत पांच राशि के जातक बड़ी सफलता हासिल करने वाले हैं। शुक्र के प्रभाव से इन राशि के जातकों की लव लाइफ में भी रोमांटिक मोड आने वाला है। आइए जानते हैं इस सप्ताह की पांच लकी राशियों कौन सी हैं। आइए जानते हैं इस हफ्ते का साप्ताहिक लकी राशिफल। मेष राशि। मेष राशि के लोगों के लिए दिसंबर का पहला सप्ताह बेहद लाभकारी रहने वाला है। इस सप्ताह आपको कई अच्छा अवसर मिलने वाले हैं। सप्ताह की शुरुआत में आपको रोजगार और करियर, व्यवसाय आदि के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। इस हफ्ते आप अपनी ऊर्जा से इच्छित सफलता पाएंगे। साथ ही इस हफ्ते नौकरी पेशा जातकों को अपने करियर में अपने सीनियर और जूनियर दोनों का पूरा सहयोग मिलेगा। इस हफ्ते आपको अपने करीबी मित्रों से पूरा सहयोग मिलने वाला है। उनकी मदद से आपके कई अटके हुए कार्य पूरे होने वाले हैं। सप्ताह के दूसरे भाग में आपको मनचाही सफलता मिलेगी। साथ ही इस हफ्ते आपके दाम्पत्य जीवन में ढेर सारी खुशियां आने वाली है। बात करें आपके स्वास्थ्य की तो आपका स्वास्थ्य इस महीने सामान्य रहने वाला है। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए दिसंबर का पहला सप्ताह में आपको अपने करियर के सिलसिले में कुछ यात्राएं करनी पड़ सकती है। मनचाही सफलता न मिलने के कारण आपको मन थोड़ा चिंतित रह सकता है, लेकिन जैसे जैसे सप्ताह आगे बढ़ेगा आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। साथ ही आपके दोस्त और परिवार के लोग आपका पूरा सहयोग करेंगे। परिवार का सहयोग मिलने से आप कई बड़ी समस्याओं का सामना इस हफ्ते आप बड़ी आसानी से कर लेंगे। इस हफ्ते आपको थोड़ा अपने खानपान और दिनचर्या को ठीक करने की जरूरत है। बस इसे लेकर लापरवाही न करें। तुला राशि। तुला राशि के लोगों के लिए दिसंबर के पहले सप्ताह में नौकरी पेशा जातकों के जीवन में कोई बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। साथ ही इस हफ्ते आप अपने किसी मित्र या प्रभावशाली व्यक्ति की मदद से अपने करियर को आगे बढ़ाने के अवसर प्राप्त करेंगे।
कामकाजी महिलाओं के लिए यह समय बहुत ही शुभ साबित होने वाला है। इस हफ्ते आप अपनी किसी संपत्ति की मदद से बड़ा आर्थिक लाभ प्राप्त करने में सफल रहेंगे। साथ ही इस हफ्ते आपकी लव पार्टनर के साथ प्रेम और सौहार्द बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहने वाला है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए दिसंबर का पहला सप्ताह बहुत ही भाग्यशाली रहेगा, क्योंकि इस हफ्ते आपको वह सभी मौके मिलने वाले हैं जिनके आप पिछले काफी समय से इंतजार कर रहे थे। इस हफ्ते आपको परिवार, खासकर पिता का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। हालांकि परीक्षा प्रतियोगिताओं में सफलता के लिए छात्रों को कड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। सप्ताह के दूसरे भाग में किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात होगा जो भविष्य में आपको बड़ा लाभ दिलाएगी। साथ ही इस हफ्ते नौकरी पेशा जातकों को मनमुताबिक प्रमोशन या ट्रांसफर मिलने के योग भी बन रहे हैं। जीवन साथी के किसी बड़ी उपलब्धि मिलने से घर परिवार में खुशियों का माहौल रहने वाला है। लव पार्टनर के साथ खुशी के पल बिताने के मौके मिलेंगे। धनु राशि। धनु राशि के जातकों को दिसंबर के पहले सप्ताह की शुरुआत में महत्वपूर्ण कार्यों को पूरा करने के लिए काफी ज्यादा भागदौड़ करनी पड़ सकती है। इस दौरान आप अपने किसी प्रिय मित्र या किसी प्रभावशाली व्यक्ति की मदद से आपके लंबे समय से अटके हुए कार्य पूरे हो जाएंगे। इस सप्ताह के दूसरे भाग में व्यापार के सिलसिले में की गई यात्राएं आपको सुखद लाभ दिलाएंगी। यदि इस हफ्ते आप किसी से अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो यह हफ्ता आप उनसे प्यार का इजहार कर सकते हैं। आपको सकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। साथ ही आज परिवार के साथ किसी पर्यटन स्थल पर जाने के प्लान कर सकते हैं। इस हफ्ते आपका स्वास्थ्य सामान्य रहने वाला है।